Hello my friends, welcome back to our channel let's make. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ Red heart cake का डेकोरेशन। तो जानने के लिए इसे मैंने कैसे डेकोरेट किया है, इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देख लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 1 कप व्हिप्ड क्रीम ले ली है। इस पे अब मैं रेड कलर मिक्स कर रही हूँ। आपको जितना व्हिप्ड क्रीम को डार्क बनाना है आप उतना रेड कलर इसमें डाल सकते हैं। अब अच्छे से व्हिप्ड क्रीम और कलर को मिक्स कर लीजिए जब तक कि इसमें हार्ड पीक्स ना बन जाए। और ये देखिए इसमें हार्ड पीक्स आ गए हैं। अगर आप इसे उल्टा भी करेंगे तो ये नीचे से नहीं बहेगा, इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है। अब मैंने ग्लास में आधा कप व्हिप्ड क्रीम ले ली है। इस पे अब मैं रेड कलर मिक्स कर रही हूँ। आपको इसमें जितना रेड कलर डार्क चाहिए हो आप उसमें उतना रेड कलर मिक्स कर सकते हैं। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, पर मुझे इसमें थोड़ा सा और डार्क रेड कलर चाहिए है, तो अब मैं इसमें थोड़ा सा और रेड कलर मिक्स कर रही हूँ। और ये देखिए अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इस मिक्सचर को व्हिप्ड क्रीम में मिक्स कर रही हूँ। बिना मशीन ब्लेंडर के आप व्हिप्ड क्रीम को कैसे व्हिप कर सकते हैं, इस वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। और ये देखिए हमारी व्हिप्ड क्रीम रेडी है। ये मैंने cake पहले से रेडी करके रखा हुआ था। अब मैं इसमें अच्छे से रेड कलर की कोटिंग चढ़ा दूंगी। अच्छे से व्हिप्ड क्रीम को हर जगह कोट कर दीजिए। अपनी नाइफ को बार बार साफ करते रहिए ताकि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आए। मैं इसको अच्छे से हर जगह कोट कर दे रही हूँ। आप चाहें तो इसमें बस रेड कलर की व्हिप्ड क्रीम भी लगा सकते हैं। और ये देखिए हमारा जो cake है वो अच्छे से कवर हो चुका है। अब मेरे पास ये प्लास्टिक शीट है, मैं इससे अच्छे से फिनिशिंग दूंगी। इसकी हेल्प से अच्छे से cake को फिनिशिंग दीजिए। ये प्लास्टिक शीट किसी भी स्टेशनरी शॉप में मिल जाती है, आप वहाँ से ले सकते हैं। पहली बार करने में आपको इसमें डिफ़िकल्टी होगी, पर आप धीरे धीरे इसे सीख जाएंगे। और ये देखिए मैं नीचे का साफ़ करने के लिए इसे इस तरह से साफ़ कर रही हूँ। अपनी शीट को भी बार बार साफ करते रहिए ताकि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आए। यहाँ से भी इसे अच्छे से शेप दीजिए।
अब मैं इस नोज़ल का यूज़ कर रही हूँ डिज़ाइन देने के लिए। ये देखिए, इस तरीके से आप डिज़ाइन दीजिए। अब मैं बॉर्डर का डिज़ाइन बनाने के लिए इस नोज़ल का यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से बॉर्डर का डिज़ाइन भी बना दीजिए। जिस तरह से मैं बना रही हूँ आप उसी तरह से बना दीजिए। अगर आप दूसरा डिज़ाइन भी देना चाहते हैं तो आप दूसरा डिज़ाइन भी दे सकते हैं। अब बस मैं इसमें फ्लावर लगा दे रही हूँ और आप इसको जैसा डेकोरेट करना चाहें वैसा डेकोरेट कर सकते हैं। आप फ्लावर कैसे बनाएं इस वीडियो में मैंने अच्छे से बताया, आप इस वीडियो को भी देख लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.